वहीं खबर baghpat से, जहां एसपी नीरज जादौन ने बड़ी कार्रवाई की है। अवैध वसूली के मामले में लिया है एक्शन। इंस्पेक्टर सहित 5 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया है। अवैध वसूली करते हुए पुलिसकर्मियों का वीडियो भी वायरल हुआ। पराली से भरे ट्रैक्टरों से हो रही थी वसूली। तो अवैध वसूली के मामले में यह एक्शन, इंस्पेक्टर सहित 5 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया है। तो पराली से भरे हुए ये ट्रक थे, तो अवैध वसूली करते हुए पुलिसकर्मियों का ये वीडियो भी वायरल हुआ, जिसके बाद ये एक्शन लिया गया। तो पराली से भरे ट्रैक्टरों से वसूली की जा रही थी, तो अवैध वसूली पर एसपी नीरज जादौन ने बड़ी कार्रवाई की है। तो अवैध वसूली के मामले में एक्शन लेते हुए एसपी नजर आए। तो लगातार इस तरह के मामले आते रहे थे, अवैध वसूली की खबरें भी आ रही थी, लेकिन जब ये वीडियो वायरल हुआ उसके बाद एसपी ने एक्शन लेते हुए 5 पुलिसकर्मियों को suspend किया है, निलंबित किया। तो पराली से भरे ट्रैक्टरों से हो रही थी ये वसूली। तो एसपी नीरज जादौन ने ये बड़ी कार्रवाई की है। तो विभाग में हो रही अवैध वसूली को लेकर ये बड़ा एक्शन लिया गया। लगातार अवैध वसूली की खबरें भी आ रही थी। इंस्पेक्टर सहित 5 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया है। तो अवैध वसूली करते हुए पुलिसकर्मियों का वीडियो भी वायरल हो रहा था, जहां ट्रैक्टरों से किस तरह से अवैध वसूली की जा रही थी। रात के अंधेरे में ट्रैक्टरों को रोककर ये अवैध वसूली, जहां पराली से भरे ये ट्रैक्टर रहते थे और रात के अंधेरे में पुलिसकर्मियों द्वारा ट्रैक्टरों को रोककर अवैध वसूली की जा रही थी। और इसी का वीडियो जब वायरल हुआ उसके बाद एसपी की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई की गई, बड़ा एक्शन लिया गया। एक इंस्पेक्टर सहित 5 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया है, suspend किया गया है। और ज्यादा जानकारी के साथ विकास हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विकास, एसपी की तरफ से एक बड़ा एक्शन अपने पुलिसकर्मियों पर, जिस तरह से अवैध वसूली की लगातार खबरें आ रही थी, लेकिन देखिए वीडियो वायरल होने के बाद ये बड़ी कार्रवाई की गई है।
जी, मैं आपको बता दूं, आज baghpat के अंदर जो baghpat के कप्तान है नीरज कुमार यादव ने एक बड़ी कार्रवाई की है। देखा जाए तो जिसमें आज एक अवैध वसूली का जो सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था, जो baghpat के अंदर एक निवाड़ा चौकी है जो हरियाणा और उत्तर प्रदेश को जोड़ती है, वहां पर जो पराली थी, पराली के लेते हुए वहां पर अवैध वसूली की जा रही थी। वहां पर किसी ने एक वीडियो को बनाया और सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। उसके बाद जब ये पूरी तरह से मीडिया के पर चली तो खबर चलने के बाद नीरज कुमार यादव ने एक बड़ा एक्शन किया है, जिसमें एक उप निरीक्षक, एक निरीक्षक और 3 कांस्टेबल को suspend कर दिया गया है। जी।
विकास, इसके साथ ही साथ कहीं ना कहीं अवैध वसूली को लेकर तमाम बातें पहले से भी सामने आ रही हैं और जब देर रात अंधेरे में इस तरह की वसूलियां हम देखने को मिलती है, लेकिन अब कहीं ना कहीं जिस तरह से कार्रवाई की गई है उससे आगे वाले जो पुलिसकर्मी हैं, जो इंस्पेक्टर हैं, उनको कहीं ना कहीं एक उदाहरण मिलेगा कि इस तरह की जो हरकतें हैं वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
जी, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो ये जो निवाड़ा चौकी है जो हरियाणा और उत्तर प्रदेश को जोड़ती है, उस पर उसके बॉर्डर पर ये चौकी है। यहाँ पर लगातार अवैध वसूली की शिकायत होती रही है। इससे पहले भी यहाँ पर एक्शन लिया गया है, लेकिन जो पुलिस कर्मी है अपनी आदतों से लाचार है, लगातार यहाँ पर अवैध वसूली करते हैं। लगातार यहाँ जो शराब सप्लाई का भी मामला सामने आया है, जो हरियाणा से शराब लाई जाती है और इसी बॉर्डर से निकाल दी जाती है, पर अवैध वसूली नहीं रुकती। लेकिन जो baghpat के कप्तान है बहुत सख्त कप्तान है और police को लगातार ये बताते रहे हैं कि कोई गलत काम ना करे, उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की है। लेकिन आज baghpat के जो कप्तान है नीरज कुमार यादव, उन्होंने एक बड़ी कार्रवाई की है जिसमें 5 पुलिसकर्मी को निलंबित कर दिया गया है। एक उप निरीक्षक है और एक निरीक्षक है, 3 कांस्टेबल है। जी।
ठीक है विकास, बहुत बहुत शुक्रिया उस जानकारी को देने के लिए। तो पराली से भरे ट्रैक्टरों से हो रही थी वसूली और इस वीडियो के वायरल होने के बाद ये बड़ी कार्रवाई की गई है।